हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप दोस्तों? आज हमारा जो ये सिंगल केज है, इसमें देख सकते हैं एक पेयर हमारे पास है स्पैंगल का और इसमें एक रेनबो की फीमेल है और वॉयलेट में ऑफलाइन में मेल है उसका। तो दोनों की ब्रीडिंग प्रोग्रेस दिखाएंगे, बच्चे वगैरह निकल गए हैं। साथ साथ आपको दोस्तों ब्रीडिंग से रिलेटेड आपको कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स बताएंगे, जिससे कि आपको पता चल सके कि छोटे केजों में एक या दो पेयर से किस तरह से ब्रीड लेनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें हमको करनी चाहिए। तो ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी मिलेगी आपको इस video में, साथ-साथ आपको इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी ब्रीडिंग से रिलेटेड। तो बहुत ज़्यादा video इन्फॉर्मेटिव है, video को पूरा ज़रूर देखिएगा। और जो भाई हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो देखें दोस्तों, एक ये है हमारे पास स्पैंगल का पेयर। तो दोस्तों इस केज के अंदर पहले मैंने जो है रेनबो वाली फीमेल की मटकी लगाई थी और उसका जो मेल है उसके साथ पेयरिंग हुई, उसकी ब्रीड वगैरह कराई थी। बाद में मुझे मालूम था कि ये फीमेल जो है स्पैंगल की, ये फ़ाइट वगैरह नहीं करती है, तो मैंने इसको इस केज में इसके मेल के साथ ऐड किया और इन्होंने भी इस केज के अंदर ब्रीड की। मटकियाँ मैंने बाहर से ऐड की हैं दोस्तों, क्योंकि छोटी मटकियों में ब्रीड लेने से बच्चों का साइज़ अच्छा नहीं होता और केज जो है वो भी अंदर मटकियाँ लगा दो तो केज का साइज़ और ज़्यादा छोटा हो जाता है। तो मैंने ये बाहर से दोनों की मटकियाँ लगा रखी हैं, दोनों में अंडे आए और दोनों की ब्रीड हो चुकी है। तो Rainbow budgies की जो फीमेल है उसने पिछली दो ब्रीड ख़राब की हैं, बच्चे वगैरह नहीं पाले और पिछली बार उसने चार अंडे दिए थे तो दो बच्चे उसने निकाले थे, दो अनफर्टाइल एग्स थे और वो दोनों बच्चे भी उसके एक्सपायर हो गए थे। तो ये स्पैंगल का देखें मेल बैठा है, इसकी फीमेल अंदर है। इस स्पैंगल के पेयर की फर्स्ट ब्रीड है, इन्होंने पांच अंडे दिए थे दोस्तों, उसमें से एक अंडा डेड इन शेल हो गया, बाकी चार बच्चे निकल आए हैं। तो बच्चे भी बड़े हो चुके हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और Rainbow budgies की इस फीमेल ने इस बार पांच अंडे दिए, पांचों के पांचों फर्टाइल निकले अल्हम्दुलिल्लाह। और इस बार मैंने, मुझे लगता था कि ये फीमेल पालेगी नहीं, तो मैंने उसके दो बच्चे दूसरी जगह शिफ्ट कर दिए, बाकी तीन उसके पास ही हैं। तो तीनों बच्चों की हालत ठीक लग रही है, मुझे लग रहा है इस बार ये रेनबो वाली फ़ीमेल जो है अच्छे से पाल लेगी बच्चों को। तो दोस्तों ख्याल रखना होता है, सिंगल केज में थोड़ा प्राइवेसी ज़्यादा देनी होती है। अगर छोटा केज है तो इधर उधर लेकर नहीं जाना होता है केज को, और ढक कर रखना होता है और बर्ड्स के पास कम जाना होता है, दाना पानी दें बस और बर्ड्स के पास ज़्यादा ना जाएं। दोस्तों ये फीमेल जो है इतनी ज़्यादा शाय नेचर की है Rainbow budgies की, जब मैं इसके पास जब भी जाता था दोस्तों ये ब्रीड भी नहीं करती थी, तो फ़ौरन मटकी के अंदर घुस जाती थी।
इतना डरती थी, केज के पास जैसे ही जाता हूँ मैं फ़ौरन मटकी के अंदर घुस जाती थी। तो मैंने देखा कि इसका नेचर शाय है, ये बहुत ज़्यादा डरती है, तो मैंने इसके पास जाना कम किया, तब जाकर उस रेनबो budgies की फ़ीमेल ने ब्रीड की। बाकी ये दूसरा स्पैंगल का पेयर है, कलर देख लें आप, मेल फीमेल बाहर बैठे हैं क्योंकि थोड़े बच्चे बड़े हो चुके हैं। जब बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं तो फीमेल रिलैक्स हो जाती है और वो बाहर बैठना स्टार्ट कर देती है। जब बच्चे थोड़ा छोटे होते हैं तो फीमेल अंदर ही बैठी रहती है। तो ये फीमेल बाहर है क्योंकि बच्चे इसके थोड़े बड़े हो चुके हैं। बाकी रेनबो की फीमेल अंदर है क्योंकि उसके बच्चे अभी थोड़े छोटे हैं। जब तक छोटे बच्चे रहते हैं तो फीमेल अंदर उनके पास बैठी रहती है और उनको गरमाई देती रहती है और वहीं रहती है केज के अंदर ज़्यादातर। और फीम आपको चलिए दिखाई देता हूँ मैं, जो है रेनबो budgies से स्टार्ट करते हैं। तो लेफ़्ट पे ये रेनबो फीमेल की मटकी है, तो इसको खोल कर दिखाता हूँ मैं आपको। तो फीमेल बाहर निकल चुकी है और देखें मेल बैठा है अंदर और बच्चे हैं तीन। दोस्तों पांच अंडे दिए थे अल्हम्दुलिल्लाह, पांचों ही फर्टाइल निकले और दो बच्चे मैंने दूसरी जगह शिफ्ट कर दिए क्योंकि ये फीमेल दो बार से बच्चों को नहीं पाल रही थी, तो मुझे यकीन नहीं था कि ये अच्छे से पाल पाएगी पांच बच्चों को। तो मैंने दो बच्चे शिफ्ट किए और तीन बच्चों ये देखें ग्रोथ अच्छे से हो रही है, मटकी कोई गीली वगैरह नहीं है और बच्चों पर भी रुआना स्टार्ट हो गया है। तो फीमेल बाहर निकल चुकी है क्योंकि फीमेल बहुत ज़्यादा डरती है तो उसको प्राइवेसी चाहिए होती है, तो मटकी को ढक देते हैं। देखिए ये बाहर फीमेल बैठी है, ये रेनबो की फीमेल है, तो बहुत ज़्यादा डरती है, फ़ौरन मटकी के अंदर चली जाती है। देखें आप फिर भागकर वो मटकी के अंदर चली गई है। तो इस तरह से करती है, तो वो ध्यान रखा करें, जो बर्ड आपका ज़्यादा डरता है तो कम जाया करें उसके पास। और अब देखें ये राइट हैंड पर जो ये मटकी है ये स्पैंगल का पेयर है और इसमें देखें ब्रीड आ चुकी है। पांच अंडों में से चार बच्चे निकल गए, एक डेड इन शेल हो गया, अंडे में ही बच्चा मर गया। तो देखें इसमें दोस्तों एक जो ये वाइट कलर का जो बच्चा निकल रहा है ये डबल फैक्टर स्पैंगल में है, बाकी कोई भी बच्चा स्पैंगल नहीं है। तीनों बच्चे नॉर्मल निकल रहे हैं जबकि इनके माँ बाप स्पैंगल हैं। माँ बाप स्पैंगल होने के बावजूद तीनों जो हैं बच्चे वो जो हैं नॉन स्पैंगल हैं, यानी स्पैंगल नहीं हैं, नॉर्मल budgies के हैं। और एक स्पैंगल डबल फैक्टर का है जो वाइट है, प्योर वाइट ब्लैक आइज़ में। तो इसको अगर हम नॉर्मल budgies के साथ लगाएंगे तो बच्चे जो है स्पैंगल ही निकलेंगे क्योंकि ये स्पैंगल डबल फैक्टर में है। तो देखा आपने, ये थी हमारी सिंगल केज की ब्रीडिंग प्रोग्रेस। आपको कैसी लगी, अच्छी लगती है तो कर लीजिएगा लाइक। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी एक नई video के साथ। Okay, good bye.